मिर्जापुर की लास्ट एपिसोड में गाइज हमने देखा था कि जो माधुरी है अब उसे भी पैसों की जरूरत आ गई है और इसी के कारण उसने शरद के साथ में डील तय कर ली है कि हाँ अब ये लोग मिलकर अफीम का बिजनेस कर सकते हैं, जिसके चक्कर में कहीं ना कहीं शरद को भी पैसों की जरूरत पड़ने वाली थी और इसी के साथ में नया अफीम का बिजनेस भी शुरू होने वाला था। साथ ही में जो त्यागी है उसे अपने बड़े भाई के बारे में पता चला था कि उनकी जो पर्सनल लाइफ है वो थोड़ी ठीक नहीं चल रही है, उसका बड़ा भाई कहीं और भी जाता था। लाला को यहाँ पे शरद ने अपने साथ में डील में शामिल होने के लिए कह दिया था। जो पंडित जी थे उनकी वाइफ ने उन्हें कहीं ना कहीं टॉर्चर किया, ब्लैकमेल किया, जो भी किया, लेकिन उसके चक्कर में फाइनली पंडित जी अब खुद के लिए लड़ने के लिए तैयार हो गए थे। लेकिन हमने आखिरी सीन में ही देखा था कि माधुरी ने जो आईजी दुबे थे उनके साथ में एक डील करी थी कि कहीं ना कहीं बस वो कैसे भी करके गुड्डू को फंसा दे। इसी सारी कंटिन्यूटी के साथ में एपिसोड नंबर फोर्थ की शुरुआत होती है, जहां एपिसोड की स्टार्टिंग में सबसे पहले हमें त्यागी दिखाया जाता है। अब ये जो शत्रुघ्न था जो कि भरत बन की घूम रहा था, यानी कि बड़े भैया, सीधा उसी जगह पे पहुंच जाता है जहाँ पे उसे अपने बड़े भाई की वाइफ से पता चला था कि उसका बड़ा भाई जाया करता है। ये एक और रेड लाइट एरिया था, गलत जगह थी। वहां की ओनर उसे पूछती है कि आपको आज किसके साथ में भेजना है। जिस लड़की को त्यागी चूज करता है तो यहाँ की ओनर बोलती है कि ये तो आपके टेस्ट की है नहीं, आप तो इसे बुलाते ही नहीं है। लेकिन फिर भी त्यागी को तो वही लड़की चाहिए थी। इसके साथ में वो एक लड़की को और ले जाता है। अब गाइज इसकी चॉइस देख के साफ पता चल रहा था कि उसे तो बिल्कुल गोलू जैसी लड़की चाहिए थी। उस लड़की के बाल छोटे थे, लेकिन कहीं ना कहीं वो अपना दर्द पता नहीं किस तरीके से बयां करना चाहता था कि सामने वाली लड़की को बहुत बुरी तरीके से बेल्ट से मारता है और जो दूसरी लड़की थी जिसके बाल छोटे थे उसे बस ये चीजें देखने के लिए बिठाया था कि ताकि इन दोनों को दर्द हो और हर कोई इस दर्द को महसूस कर सके। जिसके बाद में सीनियर लाला की हवेली के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। अब यहाँ पे शबनम थी और इसी के साथ में जो इनकम टैक्स वाले थे उन्होंने घर पे रेड मार दी थी। हालांकि इनकम टैक्स वाले लोग भी शबनम के साथ में मिले हुए थे, ये सब एक ही मिली भगत के लोग थे। शबनम का कहना था कि मैंने आपको पैसे भिजवाए थे ना, फिर आके दिक्कत क्यों हो रही है। तो यहाँ पे ये ऑफिसर कहता है कि देखिए हम लोग तो आपके सपोर्ट में ही है, एक्चुअली सरकार को लग ही नहीं रहा है कि लाला ने सारा काम धंधा बंद कर दिया है, इसी के कारण वो बीच बीच में आया करते हैं। हम तो आपको ऑफर दे रहे हैं, अगर वो बाहर है तो क्या हुआ, काम तो आप भी कर सकती है। उन्हें कहिए कि हम उनके सपोर्ट में है, क्योंकि पैसा तो चाहिए रहता है और हम आपको पूरी पूरी तरीके से हेल्प भी करेंगे, तो जाइए और जाके अपने पिताजी से बात करिए। शबनम पहले तो मना कर चुकी थी कि उसे इन सब चीजों के बारे में नहीं पता, ना ही वो ये काम करेगी, जब उसके फादर बाहर आएंगे तो ही ये काम पूरा होगा। लेकिन कहीं ना कहीं ये इनकम टैक्स ऑफिसर काम को फिर से शुरू करने के लिए कहता है और काफी ज्यादा उकसा देता है। जिसके बाद में सीन यहाँ कोर्ट के अंदर शिफ्ट हो जाता है। अब जैसे कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा था कि पंडित जी कहीं ना कहीं अपना केस लड़ने के लिए तैयार हो गए थे, बस वो खुद के ऊपर गलत इल्जाम नहीं लगवाना चाहते थे, यानी कि वो सजा तो ले लेंगे लेकिन गलत इल्जाम नहीं लगने देंगे। इसी के कारण अब वो मौर्य की वाइफ को कटघरे के अंदर खड़ा कर देते हैं और उसके बाद में सवाल जवाब करने लगते हैं कि आखिर मैं आपके घर पे कितनी बार आया, मौर्य जी के हाथ से मैंने कितनी बार चाय पी और वो मेरे साथ में किस तरीके के संबंध रखते थे। अब यहाँ पे मौर्य की वाइफ फंस जाती है क्योंकि उसे पता था कि पंडित जी बुरे इंसान नहीं है, पंडित जी बहुत अच्छे इंसान है और हमेशा से उसके हस्बैंड के साथ में मौर्य जी के बहुत अच्छे रिलेशन थे। जहाँ पे पहले तो मौर्य की वाइफ एकदम से फंसी जाती है क्योंकि पूछे ही इस तरीके के ट्रिकी क्वेश्चन थे। जहाँ पे पंडित जी ये बात साबित कर देते हैं कि अगर पंडित जी एक गलत इंसान होते या फिर कोई गलत इंटेंशन रखते तो मौर्य जी कब का उन्हें धक्के देके घर से बाहर निकाल देते, तो फिर आखिर पंडित जी उनके घर में बैठ के चाय कैसे पिया करते थे। इस तरीके से साफ पता चल रहा था कि पंडित जी और मौर्य के बीच में अच्छे रिलेशन थे, ना कि ये दोनों एक दूसरे के खिलाफ थे या फिर ना ही पंडित जी ने उनका इंटेंशनली मर्डर किया है। जिसके बाद में जो दूसरा अपोजिशन पार्टी का वकील था उसने एक नया खेल खेला, उसने यहाँ पे एक नए आई विटनेस को बुला लिया था। अब आई विटनेस कहे या फिर इस केस के अंदर जो शामिल था उस इंसान को बुला लिया था और ये था गाइस आईजी दुबे। जैसा कि हमने लास्ट एपिसोड में देखा ही था कि माधुरी ने आईजी दुबे को कहा था कि आप मेरा एक इंपॉर्टेंट काम करिए, तो ये काम यही था कि आईजी दुबे को यहाँ पर आके पंडित जी के खिलाफ एक गवाही देनी थी। ऑब्वियसली बात है वो झूठ ही बोलेंगे। जिसके बाद में सीन यहाँ वापस ही लाला के ऊपर शिफ्ट हो जाता है। इस बार शबनम उनसे बात करने के लिए आई थी अपने नया काम स्टार्ट करने के लिए, क्योंकि जो लाला था वो तो अंदर था और अब कहीं ना कहीं शरद को भी उससे काम मिल चुका था, तो कहीं ना कहीं लाला बात तो करना चाहता था शबनम से, लेकिन बहुत फिफ्टी फिफ्टी था। और अब जब शबनम आ ही चुकी है कि उसके ऊपर प्रॉब्लम आ गई है, ये जो इनकम टैक्स वाले हैं वो उसे पैसा वगैरह मांग रहे हैं और इन्हें जल्द से जल्द काम शुरू भी करना पड़ेगा। लेकिन अब यहाँ पे शबनम का कहना था कि शरद से अगर आपको डील मिली है तो मैं तो शरद के पास नहीं जाऊंगी, बल्कि सही इंसान तो गुड्डू है, क्योंकि लास्ट सीजन में गाइस हमने देखा था कि गुड्डू और लाला ने मिलकर एक साथ में बहुत अच्छी तरीके से काम किया था। लाला जो था उसी ने गुड्डू को छुपा के रखा था अपने घर के अंदर और कहीं ना कहीं शबनम उससे प्यार भी करती थी। तो अगर कल को कोई मुसीबत आ गई तो शबनम भाग के कहाँ जाएगी, शरद के पास या फिर गुड्डू के पास में, क्योंकि शरद तो एक बार पहले भी इन लोगों को धोखा दे चुका है। तब जाके यहाँ पे लाला अपना बिल्कुल दिमाग बदल देता है और अब वो शरद की डील को कैंसिल करके शबनम को अपनी बेटी को फाइनली इस काले कुएं के अंदर फेंक देता है, यानी कि इस ड्रग वाले काम के अंदर फेंक देता है और कहता है कि ठीक है तू जाके गुड्डू से बात कर ले। शबनम कॉल लगाती है जहाँ पे सामने से बात आती है कि फेस टू फेस बात होगी। सीन जिसके बाद में वापस यहाँ कोर्ट के अंदर शिफ्ट हो जाता है। अब आईजी दुबे की यहाँ पे पेशी चल रही थी जहाँ पे उसे सारी चीज पूछी जाती है, जहाँ पे आईजी दुबे का साफ साफ कहना यही था कि मौर्य और पंडित जी आपस में मिले हुए थे, वो दोनों साथ में काम कर रहे थे। लेकिन जब बात ये आई कि गुड्डू को अरेस्ट करना है तो यहाँ पे पहली बात तो ऑन the spot encounter होने का सवाल ही नहीं था, गुड्डू को तो ले आया जा रहा था। लेकिन इसी के बीच में पंडित जी को पता चला कि उनका बेटा फंस जाएगा, इसी चक्कर में उन्होंने मौर्य का मर्डर कर दिया। तो यहाँ पे साफ साफ तरीके से आईजी दुबे ने इस तरीके से बात पेश करी कि पंडित जी अच्छी तरीके से एकदम फंसी जाए कि पंडित जी ने ही मौर्य को जान करके मारा है, सिर्फ और सिर्फ गुड्डू को बचाने के चक्कर में, क्योंकि गुड्डू एक बहुत बड़ा गुंडा है और उसके ऊपर कोई केस बने ही ना, इसी चक्कर में मौर्य को मार के सारी की सारी कड़ियां ही खत्म कर दी है। अब यहाँ पे साफ तय हो चुका था कि पंडित जी ने मौर्य को इंटेंशनली मारा है, किसी चीज को छुपाने के लिए नहीं मारा है। अब जो जज था वो खुद फंस चुका था, वो पंडित जी को बहुत अच्छी तरीके से जानता था और इवन वो पंडित जी को सजा भी नहीं देना चाहता था। इसी के कारण ये आखिरी डेट थी जब पंडित जी को सजा मिलने वाली थी, लेकिन फिर भी जज ने इस डेट को संभाल के रख लिया कि शायद अगली डेट तक चीजें बदल जाए और उन्होंने कहा कि इस चीज का फैसला अगली बार लिया जाएगा, अगली डेट पे लिया जाएगा। जिसके बाद में सीनियर डिम्पी के ऊपर शिफ्ट होता है, वो सच में काफी ज्यादा परेशान थी। इसके साथ में रॉबिन भी बैठा था। रॉबिन उसे समझाने की कोशिश करता है कि नहीं चीजें ठीक हो जाएगी, लेकिन डिम्पी का कहना था कि उसका भाई न जाने किस संगत में लग गया, उसके बाद वो खुद की मनमानी करने के लिए चला गया, उसके पापा को भी कौन सा जस्टिस चाहिए था, वो भी अपने काम के अंदर निकल गए। तो फिर आखिर डिम्पी क्यों किसी के वेट में बैठी है, क्यों सारी चीजें ठीक कर रही है, उसे भी अपने मन की करनी चाहिए। लेकिन रॉबिन का कहना था कि नहीं तुम ऐसा नहीं कर सकती हो, सारी चीजें अपने आप ठीक हो जाएगी, हम वेट करेंगे ना। जहाँ पे डिम्पी कहती है कि हाँ ऑब्वियसली बात है, अब तो तुम्हें रहना ही पड़ेगा, तुम्हारी माँ भी तो तुम्हारे साथ रहती है। अब गाइस यहाँ पे हमेशा की तरह जो रॉबिन था उसके चेहरे के रंग उड़ जाते हैं। माँ का नाम सुनते ही वो बातों को बदल देता है और कहता है कि हमें बस एक डील खत्म करके आनी है, काम खत्म करके हम सीधा घर पहुंचते हैं, तुम भी तुम्हारा सामान वगैरह पैक कर लो। मुझे सीजन के अंदर गाइस सच में बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन थी कि रॉबिन की फैमिली के बारे में जरूर बताया जाए, जरूर बताया जाएगा, क्योंकि सेकंड सीजन के अंदर उसे बहुत ही इंटरेस्टिंग पर्सनैलिटी के साथ दिखाया गया था। इस सीजन के अंदर हालांकि उसकी बहुत कम स्टोरी कर दी गई थी, लेकिन फिर भी उसके बारे में डिटेल से नहीं बताया गया। जिसके बाद में सीन रॉबिन के ऊपर ही शिफ्ट होता है, जो कि यहाँ पे पैसा लेके आया था, अपना अकाउंट क्लोज करवा रहा था और ये त्यागी के पास में आया था। त्यागी कहता है कि छोटे को तुम पे बहुत ज्यादा विश्वास था तो हमें भी तुम पे पूरा पूरा विश्वास है। अब यहाँ पे रॉबिन को समझ में आ गया था कि ये जो बड़े भैया हैं वो काफी ज्यादा परेशान है, अकेले बैठे हैं, तो क्यों ना इन्हें कंपनी दे दी जाए। जिसके बाद में दोनों साथ में बैठ जाते हैं, बातचीत करने लगते हैं। बातचीत करते करते सीधा लव अफेयर के ऊपर चली जाती है, जहाँ पे पहले तो त्यागी का कहना था कि तुम आखिर इस काम को ड्रॉप क्यों कर रहे हो, बंद क्यों कर रहे हो, तुम्हारा तो काम बहुत अच्छा चल रहा है। जहाँ पे रॉबिन कहता है कि देखिए हमें सेटल होना है। त्यागी का कहना था कि लोग सेटल होने के लिए काम धंधा शुरू करते हैं, तुम अपना सेटल होने के लिए काम धंधा छोड़ रहे हो, ये क्या चीज है। जहाँ पे अब रॉबिन को समझ में आ गया था कि वो जिस तरीके का दो नंबर का धंधा करता है वो आगे जाके नहीं चल पाएगा। ऊपर से डिम्पी जैसी एकदम सिंपल लड़की के साथ में अगर उसे रहना है तो कोई ढंग का काम करना पड़ेगा, ना कि इस तरीके से दो नंबर का काम, क्योंकि उसे ऑब्वियसली बात है प्यार है, प्यार तो क्या क्या चीजें करवा सकता है। अब यही चीजें कहीं ना कहीं त्यागी को भी हिट कर रही थी, तो वो भी बोलता है कि हाँ साला प्यार के अंदर तो बहुत सारी चीजें गड़बड़ हो जाती है, उसकी भी बहुत फटके हाथ में आ गई थी। उसके बाद में वो रॉबिन से बात करता करता ही गोलू की पिक्चर देखने लगता है। कहीं ना कहीं रॉबिन को भी आइडिया लग गया था, क्योंकि त्यागी जब ड्रिंक डाल रहा था ग्लास के अंदर तो पहले अपने सीधे हाथ का इस्तेमाल करता है और उसको दिखाने के लिए फिर उल्टे हाथ में बॉटल ले लेता है। जिसके बाद में सीन गोलू के ऊपर शिफ्ट हो जाता है, जो कि घर पे आके एल्बम देख रही थी, अपनी बहन की शादी की पिक्चर्स देख रही थी, क्योंकि सीजन वन के अंदर हमने देखा था कि इधर इसकी बहन की शादी हुई और उसी के कुछ दिनों के अंदर ही उसकी डेथ हो गई थी, कोई भी जिंदा नहीं बचा, गुड्डू भी चला गया, उसकी बहन भी मर गई। तब यहाँ पे डिम्पी आती है जो कि उसकी बहन की साड़ी लेकर आई थी। तो यहाँ पे गोलू कहती है कि देखो अब हमें इसकी सही में जरूरत नहीं है, बल्कि अगर ये तुम्हारे काम में आए तो हमें ज्यादा खुशी होगी। कहीं ना कहीं अब डिम्पी का कहना था कि गोलू तुम अपने काम से काम रखो, क्योंकि गुड्डू भैया जो है वो तो अपना गोल तय कर चुके हैं कि उन्हें तो बर्बाद होना है, तुम आखिर क्यों अपना जीवन खराब कर रही हो उनके पीछे। जहाँ पे गोलू कहती है कि देखो वो इस जगह पर है जहाँ पे उन्हें कोई ना कोई संभालने के लिए जरूर चाहिए, वो अकेले कुछ भी नहीं कर सकते हैं। डिम्पी को लग रहा था कि गोलू जरूर गुड्डू को पसंद करती है, इसी के कारण वो कुछ नहीं कहती, क्योंकि हो सकता है कि शायद गुड्डू के साथ में अगर कोई रहे तो ज्यादा ठीक रहे, क्योंकि अकेला तो वो बिल्कुल अकेला पड़ जाएगा। यहाँ गोलू बाहर निकल ही रही थी कि तभी रॉबिन दिख जाता है, तो वो रॉबिन को कहती है कि जल्दी जाओ, शादी का जोड़ा ट्राई हो रहा है। जिसके बाद में गोलू अब वापस से हवेली पे पहुंचती है, जहाँ पे उसे मेहमान आए हुए दिखते हैं। अब ये मेहमान और कोई नहीं बल्कि शबनम थी और उसके साथ में वो छोटी बच्ची लिप्पी आई थी, सीजन वन वाली लिप्पी। अब यहाँ पे शबनम बैठ के बातचीत कर ही रही थी और इतनी ही देर के अंदर जो बीना थी वो बीच में बोल पड़ती है कि शबनम अपने साथ में एक डील लेकर आई है। गोलू की शबनम से बिल्कुल नहीं बनती थी, वो उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। इसी के कारण कहती है कि बताओ भैया आखिर क्या ऑफर करने के लिए आई हो तुम। जहाँ पे शबनम कहती है कि देखो भाई मैं एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम के अंदर फंस गई हूँ, मुझे तुम लोगों की जरूरत है, तुम लोग मेरे साथ में डील करो, हम लोग पैसा कमाएंगे, बात इतनी सी सॉर्टेड है। लेकिन यहाँ पे गुड्डू साफ मना कर देता है क्योंकि उसे इस बार शबनम के साथ में डील करनी ही नहीं थी। यहाँ पे प्रॉफिट और लॉस की बात नहीं थी, कहीं ना कहीं वो शबनम से अटैच था और लास्ट टाइम भी गुड्डू के चक्कर में ही बेचारा लाला जो था यानी कि शबनम के फादर वो जेल के अंदर चले गए थे। हो सकता है कि अगर इस बार शबनम फंसी तो शबनम भी मारी जाएगी या फिर बहुत कुछ गलत हो सकता है। लेकिन शबनम का कहना था कि जब आपको जरूरत थी तब आप हमारे पास आए, अब जब मैं फंसी हुई हूँ तो आप यहाँ पे अच्छी अच्छी बातें कर रहे हैं कि मैं फंस जाऊंगी ऐसी बात, तो फिर आखिर आप ये बात कर ही क्यों रहे हैं। जहाँ पे गुड्डू कहता है कि ठीक है फिर बात अगर सही गलत से ऊपर निकल गई है कि बताओ आखिर सप्लाई कब दोगी तुम। जहाँ पे शबनम का कहना था कि वो एक डील लेकर आई है और उस डील को क्रैक करने के लिए जाना पड़ेगा। फिर से बीना बीच में कूद जाती है क्योंकि इस वक्त गोलू ने कहा था कि शबनम के साथ में वो जाएगी, लेकिन बीना कहती है कि दो औरतें जाएंगी तो डील कैसे होगी, जिससे भी डील करनी है वो बाहुबली से मिलना चाहता है, तुम आखिर क्या हो। यहाँ पे गोलू को बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा था और गुड्डू भी सोच ही रहा था कि आखिर ये बीना क्या बकवास कर रही है। तो यहाँ पे आखिर में यही तय होता है कि गुड्डू जाएगा डील करने के लिए शबनम के साथ में और गोलू यहीं पे रुकेगी। रात हो गई थी, गुड्डू को यहाँ से निकलना था बैग वगैरह पैक करके, तो वो गोलू को ढूंढने लगता है, जबकि गोलू तो पहले से ही बाहर खड़ी थी, सारी सिक्योरिटी वगैरह चेक करवा रही थी। जाने से पहले गोलू गुड्डू को कहती है कि अब जब जा ही रहे हैं तो डील क्रैक करके आइएगा, हम आपका वेट करेंगे। पीछे से शबनम भी निकल जाती है अपना सारा सामान वगैरह पैक करके। अब यहाँ पे डील इन्हें काठमांडू के अंदर तय करने जानी थी, यानी कि नेपाल के अंदर। अंदर काफी सारी सिक्योरिटी क्लियर करने के बाद में शबनम और गुड्डू को अंदर भेज दिया जाता है, लेकिन शबनम को एक एंट्री के बाद में रोक लिया जाता है और अंदर डील करने के लिए सिर्फ और सिर्फ गुड्डू जाता है। गुड्डू देखता है कि यहाँ पे दो लोग पहले से ही बैठे हैं, यहाँ पे एक आदमी है जो कि सिगार फूक रहा है और कंटिन्यूअसली पत्ते वगैरह खेल रहा है और बात करने में इंटरेस्टेड नहीं है। तब यहाँ पे गुड्डू बातचीत करना शुरू करता है। अब जो उसका डायलॉग्स है गाइस, एक नंबर डायलॉग यहाँ पे आते हैं कि भाई हम तो यहाँ पे काम वगैरह करने के लिए आए हैं, एक हाथ हमारा ट्रिगर पे रहता है, पहले से ही हमें नेपाल की सर्दी सूट नहीं हो रही है क्योंकि पूर्वांचल के अंदर तो बहुत ज्यादा गर्मी है। तो ये बंदा बात काट देता है और गुड्डू को कहता है कि पत्ते खेलने आते हैं ना तुम्हें, तो चलो पत्ते खेलते हैं। जिसके बाद गुड्डू भैया अपने टशन के अंदर आ जाते हैं, हाथ में पत्ते लेते हैं, पत्तों को कटवाते हैं और उसके बाद में एक कहानी शुरू करते हैं कि एक चूहा आया, वो एक भालू के पास गया और उसके बाद में उसे कहा कि व्यासन का शौक, कुत्ते की मौत, नशा छोड़ो, हमारे साथ चलो, देखो जंगल कितना ब्यूटीफुल है। अब ये बात करते करते लगभग गुड्डू ने काफी सारे पैसे लगवा दिए थे। ये स्टोरी इतनी ज्यादा क्रिटिकल हो गई थी क्योंकि पत्ता मैच करवाना था और अभी तक भी किसी का पत्ता मैच नहीं हुआ था और पैसे बढ़ते ही जा रहे थे, बढ़ते ही जा रहे थे। ये जो बेग साहब सामने बैठे थे जो कि सिगार फूक रहे थे, वो भी काफी ज्यादा फंसी वाली कंडीशन के अंदर आ गए थे। और तब यहाँ पे गुड्डू ने कहा कि ये देखो शेर झुंझला गया, शेर गुस्से के अंदर आ गया और उसने चूहे को पकड़ लिया। तब सबने मिलकर पूछा शेर से कि आखिर भाई तुमने चूहे को क्यों मारा, जहाँ पे शेर बताता है कि साले ने गांजा फूक रखा है और कल से मुझे तीन घंटे तक जंगल घुमाया कि देखो जंगल कितना ब्यूटीफुल है। तो आप अब हमें बताइए, हमें अच्छी तरीके से पता है कि जंगल कितना ब्यूटीफुल है, आप हमें बार बार घुमाइए मत, बताइए कि डील करनी है कि नहीं करनी है। अब यहाँ पे जो मेन इंपॉर्टेंट पार्टी थी वो निकल के आती है, यानी कि जो व्हाइट शर्ट के अंदर बंदा बैठा था जो कि पहले लग रहा था कि डील क्रैक करने वाला नहीं बल्कि सिर्फ पत्ते बांटने वाला है, बल्कि सिर्फ पत्ते बांटने वाला है, लेकिन असली खिलाड़ी तो यही बंदा था जो कि सामने वाले स्कोट वाले आदमी को बना के बिठा रखा था कि ओनर वो है, क्योंकि ये तो छुपा हुआ पीछे बैठा था, ये तो सामने वाली पार्टी की अंदर की कैपेसिटी चेक कर रहा था और गुड्डू ये बात पकड़ चुका था। तब जाके ये बंदा इंप्रेस हुआ और कहीं ना कहीं गुड्डू के साथ में डील करने के लिए तैयार हो गया। गुड्डू ने बहुत ही गजब तरीके से डील को तय कर लिया था, जिसके बाद में गुड्डू सबसे पहला कॉल तो गोलू को ही लगाता है कि डील तय हो गई है और हम आज रात में यही रुकेंगे, हम लोग कल सुबह आ जाएंगे। गोलू को लग ही गया था कि अगर ये रुका है तो शायद कुछ ना कुछ तो गड़बड़ होगी। इतनी देर में शबनम गुड्डू के कमरे में पहुंच जाती है कि खाना हम लोग साथ में ही खाएंगे, जिसके बाद में आधी रात के अंदर गोलू को एक कॉल आता है और वो कॉल था कि जो टारगेट है उसे देख लिया गया है, आप जल्द से जल्द आने की व्यवस्था करिए। यानी कि गोलू त्रिपाठी को ढूंढ रही थी और उसे फाइनली त्रिपाठी की लोकेशन के बारे में पता चल गया था। वो गुड्डू को कंटिन्यूसली कॉल लगाती है, लेकिन इस वक्त गुड्डू जो था वो शबनम के साथ था, डिनर वगैरह कर रहा था और उसे सही नहीं लग रहा था कि शायद गोलू का फोन उठाना चाहिए और इसी के कारण वो गोलू का कॉल नहीं उठाता है। यहाँ एक तरफ शबनम और गुड्डू आपस में इंटीमेट हो रहे थे, वहीं दूसरी तरफ अब गोलू को लग रहा था कि बहुत सही मोमेंट है, उसे बस निकल जाना चाहिए, गुड्डू तो कल की डेट में आ जाएगा। इसी के कारण वो निकलने की तैयारी शुरू करती है। तब हमें पता चलता है कि असल के अंदर त्रिपाठी नहीं मिला था, बल्कि ये सारा किया धरा त्यागी का था। उसने उसी बंदे को पकड़ लिया था जो कि गोलू को बार बार में इन्फॉर्मेशन पास कर रहा था और त्यागी का कहना था कि अगर तेरे पास कॉल वापस नहीं आया तो तू मरेगा। और आखिर के अंदर गोलू का कॉल आ ही जाता है कि हम तुम्हारे तक पहुंच रहे हैं, तुम बाकी की चीजें तैयार करो। यानी कि त्यागी ने गोलू को फंसा लिया था। और इसी के साथ गाइस ये शानदार एपिसोड यहीं पे खत्म हो जाता है। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगले एपिसोड में, तब तक के लिए टाटा।